Hey and what's up guys, Tech Biggie is back with another video. So friend, आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं प्लीज़ रिक्वेस्ट करता हूँ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और इसको अच्छे से पूरा फुल लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपका डेटा और प्राइवेसी को लेके बात है इस पे। ये वीडियो आपका दो पार्ट में रहेगा। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि डिसेबल link preview क्या है, जो मतलब व्हाट्सएप में एक फीचर आया हुआ है उसको आपको अनेबल करना है, सॉरी उसको आपको डिसेबल कर देना, आ, लेकिन उसको अनेबल करने के लिए आपको बटन क्लिक करना है व्हाट्सएप पे जाके, वो मैं अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दिखाऊंगा। उससे पहले मैं कुछ आपको चीज़ें एक्सप्लेन करूंगा कि डिसेबल link preview क्या होता है। उसके अंडर आपका जो मैं जो बोल रहा हूँ ना वीडियो दो पार्ट में है, तो आपका डिसेबल link preview के बाद आपका आ जाएगा, इसमें थोड़ा सा अटैच हो सब टॉपिक्स, इसलिए मैं चाहता तो इस वीडियो को अलग अलग पार्ट में ला सकता है, लेकिन मैं चाहता था सारा एक ही में क्या कहते हैं मिक्स होके आ जाए, मतलब एक साथ आए तो आपको अच्छे से टॉपिक समझ आए और मैं क्या अपने तरफ से आपको मैं प्रेजेंट करना चाहता हूँ या क्या मैं कहना चाहता हूँ तो आपको अच्छे से पता चल पाए। तो सबसे पहले मैं डिसेबल link preview के बारे में बताऊंगा, तो व्हाट्सएप का नया फीचर आया हुआ है, और बताऊंगा कि ip address क्या होता है और geoblocking kya hota hai. तो वीडियो काफी इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजफुल होने वाला है। साथ ही फ्रेंड्स आप हमें सोशल मीडिया से फॉलो कर सकते हैं, link इन डिस्क्रिप्शन, और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी अमेजिंग एंड इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैंने व्हाट्सएप का जो न्यू फीचर आया उसके बारे में बात करता हूँ। व्हाट्सएप की एक आपका फीचर आया हुआ है प्राइवेसी एंड सेटिंग में कि आपका disable link preview. Link preview क्या होता है सबसे पहले ये आप समझिए। जैसे मान लीजिए आप कभी भी कभी किसी को व्हाट्सएप पे कुछ शेयर करते हैं, कोई न्यूज़ हो गया, कुछ भी आप किसी वेबसाइट का link शेयर करते हैं, या मान लीजिए सबसे ज़्यादा आपको समझ पता है कब आएगा बताता हूँ। आप जब किसी यूट्यूब वीडियो का कॉपी करते हैं link, अब मान लीजिए आप मेरे से बात कर रहे हैं चैटिंग में, आपने जैसे ही वो link पेस्ट किया अपने टाइपिंग पैड में वहाँ फोन में, तो क्या होता है जैसे कि जैसे वो उसमें पॉपअप हो गया ना, उसका थंबनेल शो होने लग जाता है, आता है कि नहीं, आप ये गौर करिएगा। जैसे आपने कहीं का भी link शो आपने वो डाला वहाँ पे अपने चैटिंग के एरिया में, जैसे आपने link पेस्ट किया उसका पॉपअप होकर उसका थंबनेल दिखेगा, या तो जिस वेबसाइट का न्यूज़ है कुछ भी, मतलब एक एज ए इमेज जैसा फॉर्म हो जाएगा, उसे हम बोलते हैं link preview. मतलब क्या होता है उसमें आपको दिख जाता है हाँ मैं ऊपर ऊपर कि हाँ क्या चीज है इसमें, ठीक है। ये मैंने बता दिया डिसेबल link preview क्या होता है। अब मैं बताता हूं डिसेबल link preview से क्या हो रहा है कि व्हाट्सएप में जो फीचर आया हुआ है कि उसमें बता रहे हैं कि आप इसे प्लीज मतलब इसे डिसेबल करिए, मतलब डिसेबल मतलब वो अनेबल ही रहता है ऑटोमेटिकली, मतलब आपको ग्रीन बटन उसका दबाना पड़ता है। मैं दिखाऊंगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग में क्यों, क्योंकि क्या होता है डिसेबल link preview से ना क्या हो रहा है कि आपका ip address share हो जा रहा है। अब ip address में सबसे पहले आपको बताता हूं ip address होता क्या है। ip address होता है इंटरनेट प्रोटोकॉल एड्रेस। अब इंटरनेट प्रोटो इसका फुल फॉर्म है। अब इसका सिंपल से भाषा में समझाऊं ना, ये इंटरनेट ip address आपका क्या होता है, जो भी आपका होम एड्रेस है, अब होम एड्रेस ये मत समझना आपका घर का एड्रेस, ये इंटरनेट का टर्म है। एक होम एड्रेस से जो भी आपके डिवाइसेस कनेक्ट है। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक वीडियो में बहुत पहले मेंशन किया था, इन बिटवीन मेंशन किया था कि वाईफाई से मान लीजिए आपका फोन कनेक्ट है, तो मान लीजिए वो आपका होम एड्रेस हो गया, मतलब आपका मेन, आपका सारे डिवाइसेस कहाँ से कनेक्ट है, आपका, आपका राउटर या जो भी आपका ब्रॉडबैंड है उससे कनेक्ट है। फॉर एग्जांपल मान लीजिए किसी के फोन से ही कनेक्ट है, वो आपका मेन हब हो गया जहां से आपका सारा चीज कनेक्ट है, उसको फॉर एग्जाम्पल हम होम एड्रेस कह सकते हैं। तो वहां से जैसे आपका कनेक्ट रहता है तो सबको, मतलब जो जो डिवाइस कनेक्ट रहता है ना इंटरनेट या ब्रॉडबैंड से, सबका अलग अलग ip address रहता है, ठीक है। तो क्या होता है कि उससे जो ip address आजकल शेयर हो जा रहा है, तो मैंने बताया कि सिंपल सा बता दिया कि ip address होता क्या है, सबको एक ip address मिल रखा रहता है जो भी अपने होम एड्रेस से कनेक्ट रहता है, ये मैंने बता दिया। अगर अब मैं ये क्यों वीडियो मेन बन रहा है आपका, अगर मैंने क्यों बोला कि आपको उसे डिसेबल करना है, जो व्हाट्सएप फीचर आया हुआ है, कोई भी आप link डालें तो उसका preview ना आए आपके पास, जो पॉपअप आ जाता है इमेज या जो आ जाता है मेन फंडा उसमें दिखने लगता है कि क्या है इस वेबसाइट में क्या कुछ, देख आ जाता है एक बेसिक सा चीज। तो अब मैंने कहा ना उसमें ip address आपका शेयर होता है। अब ये समझिए कि ip address अगर किसी के पास अगर आपका चला गया तो क्या क्या हो सकता है। सबसे पहला आपका जो रिस्ट्रिक्ट एक्सेस बेस जो आपके एरिया में वो आपको ब्लॉक कर सकता है। इसमें आता है term geo blocking. Geo blocking आप जियो के सिम से मत कंपेयर कर लीजिएगा, जियो मीन जियोग्राफी वाला geo, J sorry G E O, geo blocking मतलब आपका ग्राफिकल लोकेशन को ब्लॉक कर देना, रिस्ट्रिक्ट कर देना। ये ज्यादातर कौन करता है, geoblocking का टर्म समझा रहा हूं, ये कौन करता है, जो आपके ओटीटी प्लेटफॉर्म्स है, जो आपके मूवी प्रोवाइडर्स है, कोई सर्विस दे रहा है आपको इंटरनेट पे पेड सर्विस देता है, मतलब ये सब देता है ना आपको। तो उसमें क्या होता है कि आजकल देखते हो बहुत सारी चीज पायरेटेड होने लग जा रहा है कि जैसे मूवी निकल गया अलग से कहीं पे, फिर ये निकल, तो आप कभी भी देखते होंगे ना कि कुछ वीडियोज या कुछ फोटोज या कुछ भी वेबसाइट आप जैसे ही खोलते हो वहां पे दिखाता है कि this website और video photo is not available at your location और your area, ऐसे करके दिखाता है। वो क्यों दिखाता है, क्योंकि जहां पे वो मेन, जहां का वो कंटेंट है वो वहां से उसको ब्लॉक कर दिया गया है, तो इसे कहते हैं geoblocking. सिंपल सा मैंने समझा दिया geoblocking आपका क्या होता है। अगर मैं बात करूं कि geoblocking होता, होता क्यों, मैंने बताया ना कि आजकल बहुत सारा उसका चीज मतलब कॉपी निकल जाता है, तो प्रोवाइडर को पता चल रहा है कि यार मेरा कंटेंट का सही नहीं हो रहा, तो उस एरिया में उसको ब्लॉक कर देता है। और इसका अगर मैं बात करूं कि geoblocking आपका लीगल है कि इलीगल, मैं सबसे पहले बता दूं geoblocking आपका एकदम इलीगल, सॉरी लीगल है, आप इसे परफॉर्म कर सकते हैं, because मैंने बताया रीजन कि आपका कोई भी कंटेंट को ऐसा मैनिपुलेट नहीं कर सकता, अगर कर रहा है तो आपको करना पड़ता है उस पर्टिकुलर लोकेशन पे। तो आप देखते होंगे मैंने बताया ना कहीं कहीं आपको दिख जाता है उस वेबसाइट में कि आपके लोकेशन में अवेलेबल नहीं है। ये तो मैंने पहला बता दिया कि आपका ip address share होने से क्या हो जाएगा। आ, आपका क्या कहता है ip address share हुआ तो क्या होगा, कोई आपका उसका मैनिपुलेट करके उसको geoblocking के अंडर ला सकता है या आपको शो ना हो कंटेंट। एक तो ये हो गया। अब दूसरा, कोई भी आपको इलीगल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व करा सकता है आपका ip address use करके। करेगा वो काम अपना, लेकिन आपको इन्वॉल्व कर देगा आपको कि इस ip address से ये क्राइम या कुछ भी हो रखा है, ठीक है। आपका जो डेटा है सेल कर सकते हैं कहाँ पे, डार्क वेब में। आपका ip address भाई पूरा, मान लीजिए एक ip address क्या है ना, तो आपका सारा डिटेल उसके पास है, क्योंकि आपको उसका, उसको आपका पूरा लोकेशन पता चल सब कुछ, तो वो चीज़ आपका ip address लेके आपका फ़ोन का या लैपटॉप जो भी आपका ip address जो भी मैनिपुलेट हुआ है उसका जो डेटा है वो डार्क वेब पे सेल कर सकता है। फिर क्या होगा, और, और कहें तो आपका क्या कहते हैं ऑनलाइन गेम्स आप खेलते हैं तो ऑनलाइन गेम्स में क्या होगा, आपको खेलने नहीं देगा। मतलब आपका, अब मान लीजिए ऑनलाइन गेम आप खेल रहे हैं किसी पर्टिकुलर लोकेशन से खेल रहे हैं, वहाँ से आप गए उसको आ, क्या कहते हैं अवेल करने, तो आप दिखा रहे हैं कि you can't play करके या जो भी, तो आपका ऑनलाइन गेम, गेम खेलने से आपको बैन कर सकता है। फिर आपका डेटा सेल हो सकता है, मैंने बताया। फिर आपको एरिया बेस रिस्ट्रिक्ट कर सकता है जो geoblocking है। और भी चीज़ें हैं जैसे कि आपका अभी ध्यान नहीं आ रहा है मेरे को, आ, और भी बीच में याद आता हूँ बताता हूँ मैं। तो ये सब आपका अगर ip address किसी के पास है तो ये ये चीज़ वो आपके साथ कर सकता है। तो अगर थोड़ा सा मैं बताऊं कि अगर ip address को अगर थोड़ा सिक्योर करना है अपना ip address को क्या करें, तो सबसे पहले आप देखिए आपका जो मेन डिवाइस है कनेक्ट कहाँ से है। आप कहीं भी, भी मतलब बोलता हूँ ना बार बार, इसमें मेरा पूरा वीडियो आएगा कि पब्लिक वाईफाई मत यूज़ करिए, ये सब मत करिए। आप देखिए अपना सिक्योर सोर्स से आपका जो डिवाइस है या जो कुछ भी आपका जो कनेक्टेड है वो सिक्योर सोर्स से कनेक्टेड है। अब मैंने ये बता दिया। अब हम बात करते हैं कि जो मैं, मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया what is IP address, what is geo blocking और डिसेबल मतलब सॉरी जो link preview व्हाट्सएप का नया फीचर क्या है। अब मैं अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग में जाकर दिखाता हूँ कि क्या क्या आप मतलब स्टेप यूज करेंगे तो आपका ये जो फंडा है आपका ip address share ही नहीं होगा व्हाट्सएप के थ्रू, मतलब मैनिपुलेट ही नहीं होगा। तो अब हम अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग में चलते हैं।
सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं अपना ट्यूटोरियल शुरू करने से पहले एक बात बता दूं, जो भी मैं स्टेप्स इसमें दिखाऊंगा व्हाट्सएप के ऐप में, वही सेम आप अपने व्हाट्सएप बिजनेस में यूज़ करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपने व्हाट्सएप के ऐप पे चले जाना है। Then आपको क्या करना है, सिंपली सा आपके ऊपर राइट, राइट हैंड साइड में ऊपर थ्री डॉट आपको दिख रहा होगा यहाँ पे कैमरा के बगल में, उस पर आपको सिंपली सा क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे कुछ ऑप्शंस आएंगे, पेमेंट्स के नीचे आपको सेटिंग्स मिलेगा, सेटिंग्स पर क्लिक कर देंगे। Then आपका सेकंड ऑप्शन आता है अकाउंट्स के नीचे, अकाउंट के नीचे आता है ये प्राइवेसी, इस पर आपको क्लिक कर देना है सिंपली सा। मैंने किया क्लिक। अब यहाँ पे आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, नीचे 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 नीचे। अब हम पहुँच गए। अब आपको यहाँ पे दिख जा रहा है नीचे की तरफ एकदम, इसको थोड़ा सा ऊपर करते हैं, चैट लॉग के नीचे आपको दिख जा रहा है एडवांस का ऑप्शन, मतलब एडवांस प्राइवेसी सेटिंग। इस पर आपको सिंपली सा यहाँ पे क्लिक कर देना है। अब मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा। अब एक चीज़ आप कंफ्यूज मत होना, यहाँ पे जैसे मैं वीडियो में बोल रहा हूँ इसको हमें अनेबल करना है, बट यहाँ पे लिखा हुआ है जो सेकंड ऑप्शन है नीचे यहाँ लिखा हुआ डिसेबल link preview. अब यहाँ पे उल्टा फंडा, अब देखिए व्हाट्सएप क्या कह रहा है, डिसेबल link preview, हम इसे अनेबल करेंगे तब जाके डिसेबल होगा। अभी पहले से जैसे अभी ये यहाँ पे मतलब जो ये ग्रीन बटन है ये डिसेबल था तो वो हमारा अनेबल हो रखा था, मतलब ये मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो हमें इसको अनेबल करना है, यहाँ डिसेबल लिखा, हम जैसे ही इसको अनेबल करेंगे तब जाके हमारा वो डिसेबल होगा। आप ये अपोजिट है टर्म थोड़ा समझिए, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि आप देख रहे हैं सिंपल सा यहाँ पे लिखा हुआ है, व्हाट्सएप ने खुद लिखा है to help protect your IP address from being inferred by third party websites, previews for the links you shared in chat will no longer be generated. तो इसका मतलब वही मैंने बताया ना, जो preview आता है, जैसे मैं आपको करके दिखाता हूँ एक मिनट, फॉर एग्जाम्पल आपने देख लिया ना सेटिंग कैसे यहाँ पे अनेबल करना है आपको, ये ऑल रुकिए, आपको ना जैसे यहाँ पे ये ऐसे रहेगा आपका, रुकिए क्रॉस करो, आपका ये बाय डिफॉल्ट ये ऐसा रहेगा, आपको सिंपली से जाकर उस पर क्लिक कर देना, ये आपका ग्रीन हो जाएगा, तब आपका ये डिसेबल link preview जो है अनेबल हो चुका है। अब जो preview मैं अच्छे से आपको प्रैक्टिकली करके थोड़ा दिखा भी देता हूँ, एक मिनट मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे। अब आप देख रहे हैं जैसे कि मैं अपने यहाँ पे चैट्स में आ गया। अब मैं यहाँ पे एक मैंने link कॉपी किया हुआ है यूट्यूब का, अब मैंने किया यहाँ पे link को पेस्ट, ये रहा आपका link. अब ये क्या हो रहा है, इसका preview निकलेगा आपके सामने। अब जस्ट थोड़ा सा रुक जाइए, इसको अब सॉरी, अब मैंने तो इसको क्या, इसको क्या कहते हैं, मैंने इसको क्या कहते हैं अनेबल कर दिया है। एक मिनट मैं इसको पहले डिसेबल कर देता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ मैं आपका कैसे होगा ये। हाँ अब फ्रेंड्स मैंने इसको अपना मतलब डिसेबल कर दिया मैंने अपना link preview वाले को। अब जैसे ही मैं यहाँ पे link पेस्ट करूँगा ना, यू, यूट्यूब का link है मेरे एक वीडियो का, अब देखिए ये जो पॉपअप होके आया ना ऊपर की तरफ, यही चीज़ आपका जो है preview कहलाता है। ये ये वाला चीज़ ही जो है ना, ये चीज़ ही आपका preview कहलाता है जो पॉपअप होके आया। और यहाँ पे मेरे आपको थोड़ा सा मेरा थंबनेल दिख रहा है। अब मैं जैसे इसको बैक करता हूँ, सेंड करूँगा ना इस, इस, इस चीज़ में, मतलब इस फॉर्म में, मतलब link preview में। अब जैसे मैंने किया इसको सेंड, अब देखिए ये वाला जो मेन चीज़ आपका आया ना ऊपर, अब मेरा आपको मेरा थंबनेल दिख रहा है ना वीडियो का, तो ये चीज़ जो आपका preview कहलाता है। अब जैसे आप इसको डिसेबल करेंगे, मतलब वहाँ पे अनेबल कर देंगे जाके, तो जैसे आप देख रहे थे ना, मैं यहाँ पे बस यहाँ पे link पेस्ट कर रहा था, बस link आ रहा था और ये चीज़ नहीं आ रहा था preview, सिर्फ link आ रहा था इससे पहले, तो आपका सिंपली सा ये चीज़ हो जाएगा।
तो फ्रेंड्स आपने स्टेप बाय स्टेप देखा, मैंने सबको डिटेल में बात किया कि link preview क्या होता है, ip address kya hota hai, geoblocking kya hota hai, और मैंने आपको स्टेप अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग में दिखाया कि आपने व्हाट्सएप पे जाके आप उसको कैसे आ, मतलब उसको अनेबल कर दें कि आपका जो link preview हो या जो भी वो डिसेबल हो जाए। तो मैंने आई होप ये वीडियो का आपको इंटरेस्टिंग एंड नॉलेजफुल लगा हो। साथ ही फ्रेंड्स लास्टली थैंक यू.